जय श्री राम। मैं डॉक्टर अंकित त्यागी, आपका अपना Astrologer, Numerologist, Lal Kitab and vastu consultant. स्वागत है आप सभी का आज के इस अपने बेहद खास कार्यक्रम भाग्य दर्पण उम्मीद के किरण में, जहां हम आपके समक्ष बहुत सारी चीजें लेकर के हाजिर होते हैं। आज एक ऐसा शोध, एक ऐसा दिव्य प्रयोग, एक ऐसी रिसर्च आपके समक्ष लेकर के आए हैं। बहुत छोटी रिसर्च, बहुत छोटी चीज जो हर घर में आपको मिलेगी, लेकिन आपकी तकदीर बदलने में आपके लिए सहायक सिद्ध हो सकती है। जी हां, हम बात कर रहे हैं नमक की। क्या आप जानते हैं कि नमक का इस्तेमाल ठीक ढंग से अगर किया जाए तो घर में सुख समृद्धि की कमी नहीं रहती? ऐसी मान्यताएं हैं शास्त्रों में। क्या आप जानते हैं कि घर की आर्थिक स्थिति को ठीक करने में भी नमक का, नमक का इस्तेमाल किया जा सकता है और बहुत लाभकारी हो सकता है? क्या आप जानते हैं कि आपका मानसिक स्वास्थ्य भी नमक से इंप्रूव हो सकता है? आज का चर्चा, आज की जो विषय है वो नमक का ही होगा और आज की चर्चा इसी विषय पर हम करेंगे। आइए शुरुआत करते हैं कार्यक्रम की। ज्योतिष शास्त्र और वास्तुशास्त्र ऐसा मानता है कि घर की आर्थिक स्थिति को ठीक करने में भी नमक का बहुत अहम योगदान होता है। खाने की चीजों में भले ही आप कितने भी मसाले डाल दें, लेकिन स्वाद तो नमक के बाद ही आता है। नमक अगर ना हो, आप कितने भी मसाले डाल लें, फायदा नहीं होने वाला। और नमक न केवल खान पान का अभिन्न हिस्सा है, बल्कि वास्तुशास्त्र में तो इसका बहुत ज्यादा महत्व है। घर में सुख शांति बनी रहे, इसके लिए तमाम कोशिशें करते हैं लोग। वास्तु विज्ञान में भी कई ऐसी बातों का जिक्र मिलता है जो घर से नेगेटिविटी दूर करने में मददगार माने जाते हैं। कहा जाता है घर में सुख शांति और समृद्धि के लिए नमक का इस्तेमाल भी फायदेमंद होता है। आइए जानते हैं कैसे करें इसका, इसका इस्तेमाल, क्या कहती है हमारी रिसर्च इसके पीछे। वास्तुशास्त्र कहता है कि बहुत सारी घरेलू समस्याओं को हल करने में चुटकी भर नमक आपका काम कर सकता है। आपने कई बार देखा होगा लोग रोजाना पानी में नमक डालकर पोछा लगाते हैं घर में। ऐसी मान्यता है कि ऐसा करने से नकारात्मकता और दरिद्रता दूर होती है। हालांकि गुरुवार के दिन लोगों को पोछा नहीं लगाना चाहिए, और साथ ही अगर घर में आप पोछा लगाने के लिए समुद्री नमक का इस्तेमाल करते हैं तो ज्यादा बेहतर रहता है। यह भी आपको बता दें। कैसे हम अपनी धन की दिक्कत दूर कर सकते हैं नमक का प्रयोग करके, कैसे हम अपनी धन की कमी दूर कर सकते हैं, आर्थिक पक्ष को मजबूत कर सकते हैं। ज्योतिष में ऐसा माना जाता है कि घर की आर्थिक स्थिति को ठीक करने में भी नमक का इस्तेमाल किया जाता है और वास्तुशास्त्र में इस बात का जिक्र भी मिलता है। धन लाभ के लिए घर के नैऋत्य कोण में एक शीशे के गिलास में पानी और नमक मिलाकर रख दें और इसके पीछे लाल रंग का बल्ब लगा दें। ध्यान रहे कि पानी सूखने पर गिलास को साफ करके दोबारा इसमें नमक मिलाकर पानी रख दें। हमेशा रखा रहना चाहिए घर में, जब तक रखा रहेगा घर में धन की कमी नहीं होगी।
आज के इस कोरोना काल में, आज की इस परिस्थिति में, आज के इस वातावरण में हर कोई मेंटल स्ट्रेस से गुजर रहा है, तो ऐसे में मानसिक स्वास्थ्य का ध्यान रखना बेहद जरूरी हो जाता है। कहते हैं कि अवसाद या तनाव कम करने में भी नमक का उपयोग किया जाता है। बताया जाता है कि एक बाल्टी में सेंधा नमक पानी में मिलाकर स्नान करने से तरोताजा महसूस करते हैं आप और पॉजिटिविटी का संचार होता है, मेंटल रिलैक्सेशन मिलता है आपको, नेगेटिविटी दूर हो जाती है। वास्तुशास्त्र तो कहता है कि लोगों को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि नमक को किस धातु या डब्बे में आप रख रहे हैं। जानकार बताते हैं कि नमक को आप कांच के बर्तन में रख सकते हैं और वहीं सुख शांति बरकरार रखने के लिए स्टील के बर्तन में आप या लोहे के बर्तन में कदापि नमक न रखें, यह ध्यान रहे। अगर आप चाहते हैं घर में सुख शांति बनी रहे तो कभी भी स्टील या लोहे के बर्तन में नमक नहीं रखना है। तो ये थे वो छोटे-छोटे नमक के उपाय जो आपके जीवन में परिवर्तन ला सकते हैं और बहुत छोटे-छोटे ऐसे शोध हम आपके लिए, ऐसे रिसर्च हम लेकर के आते हैं जो आपके जीवन से बहुत बड़ी-बड़ी परेशानियों को खत्म कर सकते हैं। बहुत-बहुत आभार आप सबका। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। आप हमारी फेसबुक पेज को भी अगर ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक कर लें, फॉलो कर लें जरूर। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी और हर वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जय श्री राम।